हॉस्पिटल्स को डॉक्टर्स चला रहे हैं या बिजनेसमैन चला रहे हैं?
देखो, दो प्रकार के हॉस्पिटल है। एक तो सरकारी या म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन के या पब्लिक प्रॉपर्टी वाले हॉस्पिटल है, एक प्राइवेट है। प्राइवेट हॉस्पिटल तो बिजनेस है। उसको एक ज़माने में ऐसा था कि हॉस्पिटल अच्छे ढंग से चले तो हॉस्पिटल एडमिनिस्ट्रेशन का कोर्स बना और हॉस्पिटल एडमिनिस्ट्रेशन वाले हॉस्पिटल आके चलाते थे और बिकॉज़ डॉक्टरों का एडमिनिस्ट्रेशन नॉलेज नहीं होता है, उनका काम मरीज को ट्रीटमेंट करना बराबर कर सकते हैं, लेकिन वर्कर्स को कैसे हैंडल करना है, class three, class four, food management, electricity management, वो कैसा करना, डॉक्टर के बस की बात नहीं है।
हम्म।
तो ये हॉस्पिटल एडमिनिस्ट्रेशन वाले करते थे। अब हॉस्पिटल चलाने वाले सब एमबीए आ गए। एमबीए ने मास्टर ऑफ बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन। तो अब जब एमबीए आ गया तो वो बिजनेस कैसे चलाना वही देखेगा। तो आपका जो मॉडल है हॉस्पिटल टू बिजनेस, ये चेंज हो गया। तो डॉक्टर के हाथ में कुछ नहीं है। यानी कई बार मरीज आके झगड़ा करते हैं, डॉक्टर साहब हमारा बिल इतना ज़्यादा हो गया। तो बिल ज़्यादा हो गया तो डॉक्टर के हाथ में नहीं, डॉक्टर तो अपनी फीस लगाता है विजिट की, और उसके ऊपर डॉक्टर का कुछ नहीं है। लेकिन जो हॉस्पिटल है वो एक तो एक तरफ डॉक्टरों पे प्रेशर करते हैं कि हमको इतना बिजनेस चाहिए, और दूसरी तरफ उनका अलग-अलग ढंग से चार्ज किया होता है। एक प्राइवेट हॉस्पिटल था बम्बई में, वो एक बहुत यूनिक था।
हम्म।
उनका था कि रात में 12 बजे चेकआउट टाइम। मैंने दुनिया में कहीं रात में 12 बजे चेकआउट टाइम सुना नहीं था। मैंने एक मरीज को एडमिट किया शाम में, रात में 8 बजे मरीज एडमिट हुआ और उसका एमआरआई करना था। तो मैंने बोला कि ये मरीज अफोर्ड नहीं कर सकता, इसको कंसेशन दो। तो नहीं बोले हम लोग कंसेशन नहीं देते। तो बोला कोई बात नहीं, उसको मैं सुबह डिस्चार्ज कर लेता हूँ और उसका एमआरआई बाहर से करा के फिर एडमिट करा देता हूँ, क्योंकि मुझे तो आ, मैं किसी का कमीशन लेता नहीं हूँ, तो मुझे एमआरआई सेंटर वाले उसको काफ़ी कंसेशन दे देंगे। तो उसको जब सुबह आठ बजे डिस्चार्ज हुआ तो उसको बिल दो नाइट का आया। तो बोला ये तो रात में आठ बजे एडमिट हुआ, सुबह आठ बजे डिस्चार्ज हुआ, बारह घंटे, बारह घंटे का आप चौबीस घंटे का चार्ज ले लो।
हम्म।
तो बोले सर हमारा चेकआउट टाइम रात में बारह बजे का है, तो आठ बजे एडमिट हुआ तो बारह बजे तक का एक नाइट हो गई, और बारह बजे से सुबह आठ बजे तक दूसरी नाइट हो गई। तो ये किसी की सोच है ना ये कि मरीज का पैसा कैसा निकालना है, या फिर कभी मरीज दस ग्यारह।